नमस्कार। मुंबई डोंबिवली स्थित श्रीमती मीनाबेन बिपिन भाई शाह और खुशबू प्रतीक शाह कच्छ अंजार वाले अपने विचार जताए, वो आज के संदेश में ध्यान से सुनिए। एक सिक्के की दो पहलू। कोरोना जैसा शिकारी शिकार करने के लिए निकला है, पूरे विश्व में घूमता फिरता है, लाखों लोग उसके शिकार बन चुके हैं। हमें सावधान रहना चाहिए, घर में रहना चाहिए। लॉकडाउन में परिवार को देने के लिए समय ही समय मिला है। बड़े नगरों में घर के सभ्यों को बिल्कुल समय नहीं था। आज सब एकत्र होके साथ में रहते हैं। पिता संतानों को समय देता है, पुत्र माता पिता और पत्नी को समय देता है। साथ बैठना, खेलना और पुरानी यादों दोहराना, साथ में मिलजुल कर काम करना बहुत अच्छा लगता है, मन को आनंद मिलता है। लेकिन समय मिला है तो समय का सदुपयोग करना चाहिए। केवल खाने पीने सोने खेलने के साथ साथ जीवन विकास उपयोगी प्रवृत्ति भी करनी चाहिए। पूरा परिवार जब एक साथ घर में ही है तो कम से कम धार्मिक संस्कारों को संवर्धन के लिए सत्संग, योग, ध्यान, वांचन और आपको अच्छी प्रवृत्ति में जिस विषय में इंटरेस्ट हो वो करना चाहिए। छोटे बच्चों को संस्कार देने के लिए बड़ा अनमोल समय मिला है। महापुरुषों की कहानियाँ, वीरांगनाओं की कहानियाँ, विशिष्ट पुरुषों की कहानियाँ बच्चों को सुनानी चाहिए। प्रभु भक्ति, कीर्तन, धुन, झाप करना चाहिए। ऐसी जीवन उपयोगी कार्य करने से समय सार्थक और धन्य हो जाएगा। अच्छी प्रवृत्तियां करने से घर का वातावरण शुद्ध पवित्र होगा, मन शांत रहेगा, घर में रहने से कंटाला नहीं आएगा, खुद को आनंद मिलेगा, परिवार भी खुश रहेगा। मन में अच्छा विचार आने से ताजगी स्फूर्ति मिलेगी, मानसिक स्वस्थ रह सकेंगे। कोरोना जैसा शिकारी घर का अच्छा माहौल देखकर कुछ नहीं कर सकेगा। लॉकडाउन का पालन भी होगा और घर में आप स्वस्थ भी रह सकेंगे। सिक्के की दूसरी पहलू, कोरोना की झपट में लाखों लोग आ गए हैं। लोग बेघर और बेरोजगार हो गए हैं, बेसहारा भी हो गया, गया है। बहुत लोगों को नुकसान भी हो रहा है। सरकार श्री इस विकट परिस्थिति को सुलझाने के लिए बहुत सक्रिय और सजग है।
दैनिक जीवन की चीज़ें छोटे से छोटे आदमी तक पहुंचाने के लिए बहुत सरकार श्री ने अच्छी व्यवस्था की है। सरकार श्री के प्रयासों को लाख लाख धन्यवाद के साथ साथ हम भी इस कार्य में कुछ न कुछ सहयोग देना चाहिए। इस संकट की घड़ी में साथ ही हाथ बढ़ाना, आप भी इस कार्य में हाथ बढ़ा सकते हैं। मोबाइल में एक मैसेज आया, अपनी बिल्डिंग के ग्राउंड में एक डिब्बा रखेंगे, इस डिब्बे में आपको जितनी रोटी रखनी हो रख सकते हैं। सुबह दस बजे तक आपको डिब्बे में रोटी डालनी है। इस रोटियां भूखे बेघर लोगों के लिए सप्रेम दी जाएगी। पहले दिन 200 रोटियां डिब्बे में एकत्र हुई, सिलसिला चालू रहा। दूसरे दिन 200 से ज़्यादा, दूसरे दिन उससे भी ज़्यादा रोटियां डिब्बे में आने लगी। रोटी वाली बात मैसेज के जरिए अगल बगल बिल्डिंग में फॉरवर्ड होने लगा। अभी डिब्बे में दस हजार रोटियां जमा होने लगी। जिसने यह कार्य शुरू किया वो युवा मंडल पास के मंदिर में रोटियां देते, मंदिर वालों और युवा मंडल रोटी के साथ भाजी खिचड़ी तैयार करके लॉकडाउन के नियमों का पालन करते गरीबों को, भूखे लोगों को खाने को पहुंचाते हैं। 800 से हजार घरों तक यह खाने का पहुंचाने वालों को बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसा छोटे से छोटा कार्य भी कितना अच्छा और बड़ा हो जाता है। आप भी ऐसे कार्य करते रहो। इस मुश्किल के समय में एक दूसरे को मिलजुल कर ऐसे कार्य कार्यों में हाथ बढ़ाना चाहिए। अस्तु।